125cc के पूरे वेरियंट में भाई ये एक लौती बाइक है जो 125 प्लस आपको टापेंड देती है इसके इनिशल पावर है ना भाई बहुत जादा कम है यह है कि जब आप इसको चलाते है ना बिना स्लिपर करश के जो आपकी जो हतेली होती है ने यह वाली हतेली बहुत दर्द क स्वागत है दोस्तों नई वीडियो और मैं आपका दोस्त प्रिंस एक फिर से लेका आया है और यह सामने जो खड़ी है गाड़ी हमारे इसका नाम है KTM RC 125 CC और बाइक दिखने में कुछ ऐसी है आप देख सकते हैं बहुत आपने रोड पे भी बहुत देखी होगी पर जो ब आपको पहुंचा हूं तो आज मैं वही चीज कवर करने जा रहा हूं इस बाइक के माध्यम से और इसका ओनर हमारे साथ हैं तो उनसे पूछेंगे कि भाई आपने कितने के लिए और क्यूं ली सेग्मेंट में आपको और भी मिल सकती थी 125 CC क्यूं ली इस बढ़ा के भी बाकी चलो उनसे बात करते हैं फिर आपको बताते हैं कैसी रही तो पूरी वीडियो आप लास तक जुरूर देखना इसके बारे में हम सारी चीजे कवर करेंगे और वीडियो कैसी लगी कि तो उसके लिए आप हमें थम्स अप देना चैनल को नीचे जाके सस्क्राइब भी क भी देख ह्रहें तो हमारे बंटी है हैं इनके पास इस गाड़ी को हं करते हैं तो आच लिए इन से बता करते हैं कि इनकी बाइक कैसी है किस हसाब से करते हैं और क्या कर लेनी हैं क्या शुरू कमिया यह और क्या शवाह भूरी办 ठीक है बंटी भाई तो आपने बाइक आप आप कर रहे हो काफी टाइम से आप इसको और रहे हो तो हमसे ज़्यादा आपको पता होगा इसके बारे में तो आप मुझे इसकी कुछ अच्छाईयां बता और कुछ बुराईयां बता इस दोरान मुझे अच्छा खासा एक करना थोड़ा सा कही नगई परिशानी दे सकता है दो लाग अगर वैल्यू आफ मनी की बात करें तो भाई इसका जो कमी है इसके इनीशल पावर है ना भाई बहुत ज्यादा कम है दो लाग रुपे आपको 125cc है और इसमें आपको इनीशल पावर थोड़ा सा कम देखने को म होगे तो वो एक थोड़ी सी कमी खलती है कहीं ना कहीं दूसरी अगर बुराई हो कि मैं बात कर लिए तो भाई इस बाइक के अंदर मुझे सिंगल चैनल डेविस मिलता है और वहीं अगर मैं किसी और लाइनप पकी बाइको को चुनता हूं तो मुझे भाई इसी प्राइज तो मुझे पता था मैं इसको कैसे रोकता था जब वो स्पीड में थी ठीक है भाई आगे बताई आप अपने वेरियंट्स को इतना इनहांस कर रही थी तो मैं मेरे को एक कमी और लगती है कि इसके अंदर स्लिपर क्लच बहुत दर्द करती है और मेरे साथ भी यह सेम चीज ह हो चुकी है मेरे ड्यूक के अंदर तो मैं भी यह सोचता था कि इसमें स्लिपर क्लच होना चीए था इवन आप जो अब जो भाई के आ रहे हैं इनकी उनके अंदर दे दिया है स्लिपर क्लच तो यह काम नों अच्छा किया है क्योंकि कहीं नहीं कहीं कहीं के वाले भी देख अब आप दिखा दीजे वीवर्स को काफी पुराना ओड़ोमिटर मिल जाता है इसमें ज्यादा कुछ मिलता नहीं है आला कि अपके एटिम ने इसी को थोड़ा सा अपग्रेड कर दिया है तो अब जो नई के एटिम आ रही है उसमें यह थोड़ा फीचर एडवांस कर दिय अब अच्छाई की बात कर लेते हैं अच्छाई की बात करें तो भाई जो इसका लोग है ना भाई जो बंदे आपको पीछे मुड़ा जरूर देखेंगे बाई यह बात तो इवन मैंने भी जब पहली बार इस बाइक को देखा था जो बंदा लेके जा रहा था मेरे सामने तो मैं भी पीछे मुड़ा था किया चीज निगा लिए और इसका जो कलर कॉंबिनेशन कंपनी देती है ना जो भी इसका डिजाइनर जो भी टीम बैठती है देखो आप देख सकते हैं कि आप वीडियो में भी आप देख रहे हैं कि इतना ज्यादा कॉंट्रास्ट है जब सब्सक्राइब को मैं जाता हूं तो उनको टॉप एंड होता है ना वह अच्छा नहीं होता है सब्सक्राइब तो उसकी मैक्सिमन स्पीड होगी 107-180 भगाने वार 190 भगा लेते हैं मत भाई 125 सीची के पूरे वेरियंट में भाई एक इकलोती भाई है जो 125 प्लस आपको टॉ पैंट रहा है वो 127 किलो मेटर की स्पीड कर रहा है बाकि ये ऑटो कट भी रहती है ऑटो कट हो जाती है बाकि इससे उपर जा सकती है बट इसका ऑटो कट जो इसमें के टेम ने इसका सिक्यर्टी फीचर दे रख्ड़ा उसके काराण इससे ज्यादा नहीं जा पाती है मैन होने का जो मैटर था मेन यही था कि वो सोसीजी पूरी भाग जाती थी और स्नैचर्स उसको यूज करते थे तो ठीक है बाई और आगे बताइए आप इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है आप किसी भी और वेरेंट्स की कंपनी के किसी भी और वेरेंट्स में अगर आप चरे जाओगे तो आपको इतनी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को नहीं मिलते हैं जिसे साब से कस्टमर से पना पैसा लेती है उस पैसे को पूरी तरीके क्वालिटी देते हैं बागी यामा की आप कुछ पाय के देख लो कि भाई इसके इंडियन क्वालिटी तो सही होती मगर आप जैसे एक टाइम प्रेंड के बाद ना उनकी जो बिल्ड क्वालिटी इसके साड़ी की फ्रेंडिन है वो अवास करने लग जाती है बजने लगती है वो अमधा बजने लगती है चीज तो मैंने भी नोटिस किया है आगे का जो आपने बना रख है ने इसमें लगा इंशॉरेंस बगएरा सब इसमें था अच्छा चलो बहुत बढ़ी है मेरे भाई तो कौन से मॉडल है यह यह 2021 मॉडल है बाकी देखा जाए कंडिशन के साब से तो आपने ठीक यह अपने लैमिनेशन करा रहा है वैसे आपने बहुत मैंटेन कर रहे है वो तो देखने सभी अब पता लग रहा है इसकी सीट का मुझे ना वह समझ नहीं आता है किसी साथ से देखने मैं से जब मैंने फर्स्ट तम देखा था तो मुझे लगता थे प्लास्टिक है मेरे को भी लगता था प्लास्टिक है जब मैंने इसको लेने से पहले रिश्च कर रहे थी बाई यह दो बंदों के लिए बैसिकली बनी नहीं है वाकि हम इंडियन से तो भाई जोगार करी लेते हैं तो तीन बंदे यह बिठा लेते हैं वह अपनी अलग बात है बड़ भाई एक बंदा इसको आराम से कमफोड़ेवली यूज कर सकता है पीछे भाई बैठने के लिए मैं इसक कमपनी देते हैं डॉमिनर बगरा में आपको देखने को मिल जाएगा कि पीछे कुछ ना कुछ है ग्राइब हैंडल होते हैं यह लोगों की नजरों में आता नहीं है बट यह ग्राइब हैंडल है जो अगर पीछे आप पिलियन कभी यूज कर रही हो तो आप इसको पकड़ से इतने पैसे में यह बाइक लेंग कि नहीं लेनी चाहिए भाई अगर आप एक प्राइब लवर हो और आप चाहते हो कि एक उस तरी के से मेंटेन कर सकते हैं तो इस बात को तो मैं आपको थम्स आप देता हूं कि पता लग जाता है कि महंगी बाइक रखने से कि आप तहां स्टाइंड करते हो आप कितने केर करते हो गाड़ी के बारे में अच्छा ठीक है इस सेग्मेंट जैसे यह 125 आपको मिली आप बता रहे थे कि एक नब्बे के आसपास आपको यह पढ़ रही थी वो उस टाइम की तो अब बंदा इतने पैसे देने के बाद 125 लेने जाएगा तो यह मतलब बहुत लोग ऐसा भी दिमाग लगाते हैं हमारे वीवर्स भी बहुत सोचते होंगे कि आरवन फाइव क्यों न ले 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 वो त अधर देन बहुत सी कंपनिया जो बना रही हैं CBR बगारा जैसे होंटा कि आप देख सकते हो तो सिर्फ KTM की ही रेसिंग बाइक क्यों जो इतना प्रफर करते हैं पाकी आप स्पोर्स बाइक में चले जाओगे रेसिंग बाइक में चले जाओगे जो KTM की बिल्ड गॉलिट होती है और KTM का जो रो एंजन होता है वो काफी अच्छा होता है इसका तो इनिशल पावर बहुत कम है बट आप 200-390cc में चले जाओ इनके इनिशल इतना अच्छा होता है कि 400cc की बाइक इसको नहीं बीट कर सकती है इसका इनिशल अच्छा होने के कारण और भाई इसकी मा अच्छा लगा बंटी भाई आपसे बात करके बाइक मेर को वैसे भी बहुत अच्छी लगी बाकि जो रनिंग शॉट्स होंगे इसके हम सिनिमेटिक में डाल देंगे आप इंजॉय कर सकते हैं तो वीडियो आपको कैसी लगी बंटी भाई से दुबारा मिलेंगे किसी और के असाथ तो वीडियो आपको कैसी लगी है फिर से बता सकते हैं थम्जब दे सकते हैं लाइक अकर अच्छी लगी होगी तो और कमेंट में पता सकते हैं आपको ये बाई क्पसंद लगी और इसके इतने पैसे में कोई औरबायode को रेना चाते हैं तो और छी ठीक है दोस्त